मैंने मंगवा है नया माइक एमजोन से जो किया है एप्रॉक्स 2199 यानि 22 रुबेगा मैंने मंगवा है सेल पे तो मुझे पड़ा है 499 यानि जस्ट 500 रुबेगा यह है कॉलर माइक विद जो भी है आपको दिवालो पूरे डिटेल में तो आपको कैसे मिल सकता है इतना डिस्काउंट 22 रुबे की चीच 500 रुबे में तो विडियो पूरा देखते रहा हो डिस्क्रिप्शन में लिंक वोगा जरू से चेक आउट करना एंड करते हैं विडियो के स्टार्ट इसको करते हैं अन्बॉक्स तो करते इसकी अन्बॉक्सिंग जो यह है इसका बॉक्स और बॉक्स की क्वालिटी कापी अच्छी है प्रिम्यम Konnaprendi है शाइनी सर्फेस दिया गया लेका है जाए सब ग shut के अंधर गया है सो इसको भी एक बार हटा लेते हैं तो एक बार देख लेते हैं इस बॉक्स के अंदर और क्या-क्या जोला मिलेगा आपको माइक रखने के लिए उसके अंदर फुन्तुडू से दिये गया है यह कॉलर में लगाने के लिए इसके अंदर जो फुस्फुसिया और मिलते हैं जो कि हवा को काड़ने का काम करते हैं साथ में जोला बैक भी जो अच्छी खासी क्वालिटी के है जिसमे साफ में चाहूं तो अपने सोने के सिठके जोल्री ओगरा रख सकते हैं आते हैं मेन कॉमपोनेंट पर अपने माइक पर तो आप तार देख सकते हूं यह आप इंडिया में आफ एग जने को दे दो बाकी माय्क पाकिस्तान में दे तो इतनी लंबी वाइर दी साथ में एक ये बड़े वाला एडप्टर दिया गया अगर आप DJVJ के सैट अप में लगाते हैं तो बाकी ये चीज आपको मैं बता देता हूं ये अगर आप अगर आपको मुबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो आपको इसको नीचे रखना है आफ पे जहां ये लिखा गया है स्मार्टफोन लैप्टप अगर आप DSLR में चला रहे हैं तो आपको उपर करना है ये आपको कैमरे में काम करेकर DSLR में तो फलाल के लिए हमें इसको अपर करें तो इसको एक बार आपको एक बार अपने पास रखना पड़ता है तो ये इस माइक के अडवांटेज है आप अलग-अलग separate माइक जो आदे सकते हैं इसमें भी आपको वेलकुरो देखने को मिलता है अगर आप एक टाइम पर एक ही माइक उसकर रहे है तो फटाफट से माइक को सटके एक लगाते है इसको आप लागा दीती है तो आप देख सकते हैं किस तरह के सदिख रहा है तो मैंने दूसरे माइक पर ये इसका विंड़ पर और यह कॉलर का मैक का अटेश्मेंट दोनों को अटेज करते हैं सो गाइस अभी तक मैं माइक टेस्टिंग है रहा हूँ रिकॉर्डिंग इस वाले माइक में करता हूँ 100 रुपे का माइक है तो टोटल लेंद्ज आप देख सकते हूँ इतनी है कैमेरे से अप्रॉक्स 1.5 मीटर है सो इसमें डिसद्वांटेज कहा रहाता है अगर अभी मैं बोल रहा हूँ सो आप मेरे वाद सुन सकते हैं आप सुब के कुछ बोलना तो आपने देखा होगा उसके वाद हल्गी सी कम आई है अब मुझे गया उसके पास ले जाना पड़ेगा अलो माइक चेक सो इस केस में कहा होता है माइक एक बार इदर एक बार इदर करना बढ़ता है उसके इसमें थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन हो जाता है प्लस इसकी लेंथ भी काफी लिमिटेड है काफी कम है सो वाइस को लेटी आप सुन रहे हो आप देख सकते हो वन दो थी माइक टेस्टिंग यह है मेरी अवाज मैं जो हूं मुबाइल से काफी दूर खड़े हुए इस ताइम आप देख सकते हैं लेंथ जो है वायर की काफी अच्छी कासी लंबी है सबख यह 1.5,000,000 तो अपने को यह तो 1.5,000,000 तो अपर वाला दूसरा वह 1.5,000,000 था वह लेकिन उसके क्वालिटी तोड़ी सी खराब हो ले थे पर सही चल गया, दो लाश्ट लें अगजर्टलि दिए अब आप देख सकते हैं मैं और पाइदा इने इक मैं फ्रेंड के वास है बाकि आपने सांड क्यूली नी होगी एफ बाकि जो वायर की लेंथ है और वह अच्छी हां सब्सक्राइब करते हैं तो आपको मिलेगा 499 का अगर आप अभी परचेस करते हो तो आपको मिलेगा अगर आप मेरे लिंक से परचेस करते हो तो 499 का अधर्वाइस इस वीडियो में इतना इता मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो अगर चार्च होगा नहीं फटेगा नहीं ब्लास्ट नहीं डेरा मत करेड़ कब दू करते कि आपक शना इसका शना तू सुन जर्गम चार्ड नहीं ओका अधर्डन नहीं आपको आपको इस व्हाइस आपक अगरेंड़ किता है यह जो माई का